Hello friends, welcome to Crazy GkTrick। आज सुप्रीम कोर्ट का एक बहुत ही ऐतिहासिक फैसला आया है, जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने ews यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस को दिए जाने वाला कोटा reservation जो 10% दिया गया है उसको संवैधानिक ठहराया है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है ये जो reservation दिया गया है पुअरेस्ट ऑफ पुअर को दिया जा रहा है और यहाँ पर ये किसी भी तरीके से संविधान का जो मूल ढांचा होता है, बेसिक स्ट्रक्चर होता है, उसके खिलाफ कोई डेंजर नहीं करता है, ना ही उसके खिलाफ जाता है, इसलिए इसको वैलिड ठहराया गया है। 5 जजों की संवैधानिक बेंच ने ये फैसला सुनाया और इस बेंच में हम देखते हैं कि थ्री इस टू टू से मेजोरिटी डिसीजन आया है। इस जज, ये judgement जो है वहाँ पर हम देखते हैं कि 3 जजों ने फेवर में बात करी और 2 जजेस यहाँ पर अपोजिट थे। इस केस का नाम है Janhit Abhiyan versus Union of India. इससे पहले कि हम judgement को समझें, यहाँ पर आज सेशन में हम बात करेंगे judgement के बारे में और reservation के बारे में भी समझेंगे। सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उन्होंने क्या कहा इसके बारे में भी हम बात करेंगे। आइए सबसे पहले हम समझते हैं कि आखिरकार ये जो अमेंडमेंट हुआ था 103 अमेंडमेंट, इस अमेंडमेंट ने क्या करा था गवर्नमेंट ने और क्यों लाया गया इसको। सबसे पहले हम देखते हैं कि इकोनॉमिक यानी कि आर्थिक आधार पर reservation देने की बात की गई। कहाँ कहाँ दिया जाएगा reservation? जॉब्स में दिया जाएगा और एजुकेशन की फील्ड में दिया जाएगा। इसके लिए 2019 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने संविधान में संशोधन किया और आर्टिकल 15 और 16 के अंदर क्लॉज 6 को डाला गया। इस क्लॉज के अंदर बताया गया कि जो स्टेट है उसके पास ये पावर है कि जो भी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं उनके लिए स्पेशल प्रोविजंस बनाए जाएं ताकि उन लोगों को यहाँ पर जॉब्स के अंदर और एजुकेशन के अंदर बढ़ावा मिले और वो भी जो एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, इक्वल स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को अचीव कर सके। तो ये बेसिकली अमेंडमेंट किया गया और इस अमेंडमेंट में बताया गया था कि जो पहले से reservation चला आ रहा है, जहाँ पर एस सीज को, एस टी को और ओ बी सी को, इनको जो reservation दिया गया है उससे हटकर रहेगा ये reservation और इस reservation के अंदर इन तीनों को इंक्लूड नहीं किया जाएगा, यहाँ पर यह बताया गया था। तो यहाँ पर जो बेसिक पॉइंट है, यहाँ पर जिस पॉइंट की वजह से केस हुआ उसको समझ लेते हैं। ठीक है, आइए उसको समझ लेते हैं। जैसा कि यहाँ पर डिफाइंड है हमारे संविधान में कि एससी और एसटी को reservation देना चाहिए, स्टार्टिंग से ये डिफाइंड है। बाद में ओबीसी का reservation आया, मंडल कमीशन ने इसको रिकमेंड करा और अब ews का reservation आया। तो यहाँ पर दिक्कत क्या थी, आइए थोड़ा उसको समझते हैं। मान लीजिए एक एग्जाम हो रहा है जिसमें के अंदर 1000 लोगों ने अप्लाई करा है, 1000 लोगों ने इस एग्जाम के अंदर अप्लाई करा है, ठीक है, और 100 लोगों को सिलेक्ट करना है।
सौ लोगों को हमको सिलेक्ट करना है। ये reservation चल रहा है, इसी reservation के आधार पर हमको सिलेक्ट करना है। तो जब मेरिट लिस्ट बनेगी, जब फाइनल मेरिट लिस्ट हमारे सामने आएगी, उसमें हम देखेंगे कि सबसे पहले जो भी मेरिट लिस्ट बना रहा है, सबसे पहले तो वो पंद्रह कैंडिडेट यहाँ पर एससी कैटेगरी के ले लेगा। उसके बाद वो reservation के आधार पर 7.5 परसेंट कैंडिडेट एसटी कैटेगरी के ले लेगा। फिर 27 परसेंट कैंडिडेट हमारे पास ओबीसी के आ जाएंगे, है ना। अब यहाँ से ये तो पुराना तरीका, ये तो होना ही था। अब यहाँ पर ये टेन परसेंट नया ऐड करा गया। तो पहले क्या होता था, पहले यहाँ पर ये होता था कि अब जितनी सीटें हमारे पास बची हैं, ठीक है, मोटा मोटा मान लेते हैं पचास सीटें बची हैं हमारे पास, रफली मान लेते हैं पचास सीटें बची हैं, तो ये पचास सीटें किसको जाती थी, अनरिजर्व्ड कहलाती थी। ये, ये किसी को भी जा सकती हैं, ये किसी को भी जा सकती है, अनरिजर्व्ड है। अनरिजर्व का क्या मतलब है, ये पूरी सीटें अब आपके मार्क्स के हिसाब से, आपकी मेरिट के आधार पर डिसाइड होंगी। यहाँ पर reservation लागू नहीं होने वाला है, तो जो आपके मार्क्स आए वो डिसाइड करेंगे कि आपको सीट मिलेगी कि नहीं। तो इस कैटेगरी के अंदर अगर किसी एससी कैंडिडेट ने अच्छा परफॉर्म करा है तो उस एससी कैंडिडेट को भी इस पचास सीटों में से कोई सीट मिल सकती है। सिमिलरली एसटी वाले को भी मिल सकती है और ओबीसी वाले को भी मिल सकती है, है ना। तो बेसिकली इन पचास सीटों पर सबका हक है, किसी एक कम्युनिटी का हक नहीं है, सबका हक है इन पचास सीटों पर। अब हुआ क्या, जब ews Quota आया, जब ews Quota आया यहाँ पर, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि अब चालीस सीटें ही ऐसी बची हैं जो अनरिजर्व्ड हैं, चालीस सीटें ही ऐसी बची हैं जो अनरिजर्व्ड हैं, और दस परसेंट सीटें यहाँ पर अब रिजर्व हो गई हैं, यानी कि दस परसेंट अब ews कोटे के तहत लोग आएंगे ही आएंगे, भले कुछ भी हो, उनके मार्क्स यहाँ पर इतने मैटर नहीं करते हैं, उनको लेना ही है, कंपल्शन हो गया ये गवर्नमेंट के ऊपर। तो यहाँ पर अब ये बोला गया, यहाँ पर जो याचिका करता थे उन्होंने ये बोला कि इस दस परसेंट के अंदर आप जिस बेसिस पर लेके आए हो, बेसिस क्या है आपका कि जो गरीब है, जो गरीबों में भी सबसे गरीब है, पुअरेस्ट ऑफ द पुअर, उनको हम यहाँ पर आरक्षण देना चाहते हैं दस परसेंट का। अच्छी बात है, आप देना चाहते हैं। तो फिर देखा जाए तो एससी कम्युनिटी के अंदर भी तो गरीब हैं, एसटी के अंदर भी गरीब हैं, एससी के अंदर भी गरीब है, ओबीसी के अंदर भी गरीब है, तो उस दस परसेंट के अंदर इन तीनों को आप इंक्लूड क्यों नहीं करते हैं? ये सबसे मेजर पॉइंट था यहाँ पर, जिसकी वजह से ये पूरा केस हुआ। तो आई होप आपको ये थोड़ा समझ में आया होगा कि आखिरकार ये केस क्यों हुआ है इस reservation क्राइटेरिया पर। अब जो judgement आया है उसने ये बोला है कि दस परसेंट ई डब्ल्यू एस के अंदर एस सी, एस टी और ओबीसी इनके गरीबों को इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है। इस judgement ने ये फाइनल कर दिया है और संवैधानिक ठहराया है। अब ये जो चालीस परसेंट सीटें बच रही हैं इसके अंदर कोई भी आ सकता है अपनी मेरिट के आधार पर, क्योंकि ये अनरिजर्व कहलाती हैं, क्योंकि ये अनरिजर्व ने किसी के लिए भी रिजर्व नहीं है। यहाँ पर आदमी अपनी मेरिट के हिसाब से आएगा और ये सब यहाँ पर जो है लोग सिलेक्ट होंगे अपने reservation के आधार पर। तो ये था बेसिकली जो reservation का क्राइटेरिया था। आइए judgement को थोड़ा और अच्छे से समझते हैं हम। यहाँ पर जो judgement है ये पांच जजों की बेंच ने दिया है, फाइव जज बेंच।
ठीक है, तो इसमें से सबसे पहले हम देखते हैं chief justice of India U Lalit ji और जस्टिस एस रविंद्रन भट्ट जो हैं, इन दोनों जजेस ने यहाँ पर माइनॉरिटी judgement दिया, यानी कि उन्होंने फेवर में नहीं बोला इसके, उनके हिसाब से ये असंवैधानिक है। मगर पांच जजों की बेंच है, डिसीजन मेजोरिटी से आएगा, तो ये तीन जज यहाँ पर मेजोरिटी में थे। कौन कौन से जज हैं? Justice Dinesh Maheshwari, justice Bela M Trivedi, justice JP Pardiwala. इन तीनों जजेस ने बोला कि ये जो judgement है, जो कोटा गवर्नमेंट लेकर आई है, एकदम संवैधानिक है। यहाँ पर दोनों पांचों जजों का देखा जाए अगर, तो पांचों जजों का यहाँ पर यह मानना था कि इकोनॉमिक आधार पर, आर्थिक आधार पर reservation देना बिल्कुल भी गलत नहीं है। ये पांचों जजों ने माना। सिर्फ यहाँ पर ऑब्जेक्शन इस बात को था कि उन गरीबों के अंदर क्या S C, S T, O B C के गरीबों को इंक्लूड करना है कि नहीं, क्वेश्चन यहाँ पर सिर्फ ये था। तो उस क्वेश्चन पर मेजोरिटी यहाँ पर जो बोलती है कि इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है, और माइनॉरिटी ने बोला करना ही है तो सबको करो। ठीक है, तो ये समझ में आता है हमको यहाँ पर ये judgement किसने दिया, पांच जजों की बेंच है, सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक बेंच है ये, ठीक है, constitutional bench है जिसने ये judgement दिया है। यहाँ पर जस्टिस त्रिवेदी जी ने एक बहुत अच्छी बात कही, उसको हम सुनते हैं कि unequals, unequals can not be treated equally, unequals can not be treated equally, यानी कि जो लोग पहले से ही समान नहीं है, जो लोग पहले से ही समान नहीं है उनको आप समानता के आधार पर जज नहीं कर सकते। समाज में कुछ लोग ऐसे हैं जो अनइक्वल हैं, जो पुअर हैं, ठीक है, और यहाँ पर जो एस सी, एस टी और ओ बी सीज हैं वो उनको पहले से reservation दिया जा रहा है। तो जब उनको पहले से reservation दिया जा रहा है और एक समाज का वर्ग है जिसको reservation नहीं मिल रहा है, तो ये दोनों आपस में असमान हो गए, तो ये दोनों आपस में असमान हो गए। इसलिए जब एस सी, एस टी को पहले से और ओ बी सी को पहले से reservation है तो वो पहले से ही इनसे ऊपर हैं, या फिर उनको एक ही नज़र से देखना गलत रहेगा, यहाँ पर उनको एक ही नज़र से देखना गलत रहेगा। इसलिए इस judgement में हम इनको अनइक्वल मानते हैं और इकोनॉमिक आधार पर reservation देना गलत नहीं है, इकोनॉमिक आधार पर reservation देना गलत नहीं है। यहाँ पर यह बात भी कही गई कि अगर हम अनइक्वल्स को इक्वली ट्रीट करते हैं तो वो हमारे संविधान के हिसाब से जो इक्वालिटी प्रिंसिपल है हमारे संविधान में, समानता का जो मूल आधार होता है, उसके खिलाफ जाता है। इसको याद रखिएगा, खासकर जो लोग पीसीएस और UPSC की तैयारी कर रहे हैं वहां पर आप डायरेक्टली कोट कर सकते हैं केस स्टडीज के अंदर कि treating unequals equally violates equality under the constitution, इसको आप कोट कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर निकलकर सामने आती है वो ये है कि जो पचास परसेंट की लिमिट की बात करते हैं हम, कौन से केस से आती है ये बात? Indira Swahney case में ये बात हुई थी कि कभी भी reservation जो है पचास परसेंट से ऊपर नहीं जाना चाहिए, ये बात आई थी उस समय।
उस आधार पर भी जज, जो EWS Quota है उसको जज करा जा रहा था कि अब 60% के आसपास reservation हो रहा है तो क्या ये असंवैधानिक नहीं होना चाहिए। तो उसको लेकर भी जहाँ पर जो जजेस हैं उन्होंने बोला है कि यह असंवैधानिक नहीं है क्योंकि ऑल इंक्लूसिव इगैलिटेरियन सोसाइटी बनाने की तरफ ये कदम है। ये जो कदम है किसकी तरफ है? ऑल इंक्लूसिव इगैलिटेरियन सोसाइटी बनाने की तरफ कदम है हमारा। हम यहाँ पर समतावादी समाज बना रहे हैं जो हमारे डीपीएसपीज में दिया गया है। इक्वालिटी की तरफ ही तो कदम है हमारा ये, उसको बढ़ाने के लिए तो कदम है कि हमारे डीपीएसपीज में भी दिया गया है कि इकोनॉमिक इक्वालिटी होनी चाहिए, सोशल जस्टिस होनी चाहिए, ठीक है। तो उसकी तरफ बढ़ता हुआ कदम है, इसलिए इसको असंवैधानिक नहीं ठहराया जा सकता। और दूसरा, ये उस दिशा में, इक्वालिटी लाने वाली दिशा में ये एक क्या है, सकारात्मक कार्रवाई है, अफर्मेटिव एक्शन है, इसलिए भी इसको उस 50% क्राइटेरिया से हम जज नहीं करेंगे यहाँ पर, और उस, उस क्राइटेरिया पर भी ये वैलिड नहीं है और EWS कोटे को यहाँ पर अप्रूव कर दिया गया, जजेस ने EWS कोटे को यहाँ पर अप्रूव कर दिया। आखिरी बात जो हमको सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर वो देखने को ये मिलती है कि हर जज ने ये बात उठाई कि जो reservation है, आरक्षण है, वो अपने आप में समस्या का समाधान नहीं है। It's not an end, it is a means. वो एक रास्ता है जिस रास्ते से हम इक्वालिटी, इक्वालिटी की तरफ जा रहे हैं, जिस रास्ते से हम इक्वालिटी की तरफ जा सकते हैं, कंप्लीट इक्वालिटी उससे नहीं आएगी। इसलिए यहाँ पर कभी ना कभी तो reservation को आपको एंड करना पड़ेगा, कभी ना कभी reservation एंड होगा। स्टार्टिंग में 25 साल की बात हुई थी, मगर तब एंड नहीं हुआ। 75 साल हो गए आज़ादी को, ये भी जजेस ने ही कहा है कि आज़ादी के 75 साल बाद भी क्या हमको reservation की प्रक्रिया चालू रखना जरूरी है, क्या ज़रूरत है, ऐसा क्या अचीव नहीं कर पाए हम पच्चीस पचहत्तर साल में कि हम आज भी आरक्षण देना पड़ रहा है हमको। ये बात भी कोर्ट ने उठाई और बोला है कहीं ऐसा ना हो कि ये कुछ लोगों के इंटरेस्ट के लिए हम ये काम कर रहे हैं, सरकार को इस तरफ ध्यान देना चाहिए। ऐसा ना हो सिर्फ कुछ लोगों के यहाँ पर वेस्टेड इंटरेस्ट हैं, यानी कि वोट बैंक की पॉलिटिक्स के चक्कर में कहीं reservation तो नहीं दिया जा रहा, इस बात को भी चेक करना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने डिस्कस करा बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्टोरिक judgement supreme court का। यहाँ पर एंड में अपन कंक्लूजन में यही बोल सकते हैं कि अगर हमको एक इक्वालिटी के बेसिस पर सोसाइटी बनानी है तो जब तक बेसिक जो चीज़ें हैं, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर, बेसिक चीज़ों के अंदर देखा जाए स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो होता है, एजुकेशन और एक्सेस, सबसे बड़ी चीज़ है एक्सेस की।
लोगों तक ये बातें पहुंचानी पड़ेंगी, ये सुविधाएं पहुंचानी पड़ेंगी। जब तक बेसिक चीज़ें लोगों तक नहीं पहुंचेंगी वो डिप्राइव्ड रहेंगे, उनके साथ जो है डिस्क्रिमिनेशन होता रहेगा, वो डिप्राइव्ड रहेंगे, उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होता रहेगा। यानी कि जब तक हम सबके पास एजुकेशन ना पहुंचा दें, जब तक ये चीज़ हम एक्सेसिबल यानी कि सब लोग उसको आसानी से अपने स्कूल जा सकें, वहाँ पर जाके पढ़ सकें, फीस अफोर्डेबल हो, और जब तक एक बेसिक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग यहाँ पर जो एस सीज के साथ एस टीज के साथ जाति के आधार पर भेदभाव हो रहा है समाज में, तब हो रहा था, आज भी कहीं ना कहीं हो रहा होता है, जब तक हम उसको बंद नहीं करेंगे, जब तक हम इक्वालिटी को अचीव नहीं कर सकते। तो इस तरफ भी ध्यान देना जरूरी है। इन सब का सोल्यूशन सिर्फ reservation नहीं है, और भी अलग स्तरों पर हमको काम करना पड़ेगा, तब जाकर हम जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है और इक्वल रिस्पेक्ट जो होनी चाहिए हर समाज के अंदर, हर नागरिक की, सबको समान अधिकार मिले और समान सम्मान मिले, सम्मान सबको मिले। और ये जो कास्टलेस सोसाइटी हमको बनानी है कि जाति के आधार पर भेदभाव ना हो, उस दिशा में कदम सिर्फ reservation एक सॉल्यूशन नहीं है, और भी चीज़ें हैं जहाँ पर आपको इंक्लूड करनी पड़ेंगी, कोर्ट ने यह भी कहा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने डिस्कस करा सुप्रीम कोर्ट का बहुत ही ऐतिहासिक फैसला है जो EWS कोटे पे। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। ऐसे और वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Till then friends, bye bye and take care.